Guys how you hope कि आप अच्छे होंगे। और आज के video में हम बात करेंगे कि अगर भारत में आपको जॉब करना है, चाहे इंजीनियरिंग किए हों चाहे आप इंजीनियरिंग ना किए हों, तो ऐसे शहर में जॉब करने मत जाइए, क्योंकि अगर आप ऐसे सिटी में जाते हैं, ऐसे शहर में जाते हो, तो कहीं ना कहीं आप अपने करियर को स्पॉइल कर रहे हो। तो मैं बात करूंगा गाइस, और ये जो video है ना वो कहीं ना कहीं आपके करियर को एक नया डायरेक्शन देगा। देखो, ऐसा मैं यूँ बोल रहा हूँ कि भारत में कई सारे ऐसे शहर हैं जहाँ पे लो पे स्केल है, मतलब सैलरी ज़्यादा नहीं मिलती है। तो आप ऐसे ट्राई करो। देखो, उसके पॉजिटिव पॉइंट भी मैं बताऊंगा, नेगेटिव पॉइंट भी बताऊंगा। जैसे एग्जांपल मैं दे देता हूँ, एक एग्जांपल दे रहा हूँ कि अभी हम लोग नोएडा में हैं, ठीक है। तो नोएडा से कंपेयर कर लें हम गोरखपुर को, ठीक है। अगर हम नोएडा और गोरखपुर को कंपेयर करें तो अगर नोएडा में एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर की सैलरी आ, मैं मानता हूँ डेढ़ लाख रुपए या दो लाख रुपए है, दस साल बाद दो लाख रुपए महीना कमा रहा, तो दस साल बाद अगर गोरखपुर में उसकी जो सैलरी होगी अगर बहुत अच्छा होगा तो पचास हज़ार रुपये महीना कमाएगा। मतलब कहीं ना कहीं अपने टैलेंट को वेस्ट कर रहा वहाँ पे रह करके। भाई आपको का पैसा तो कमाना है, आप घर से बाहर निकलो, घर से बाहर निकलोगे तभी जा कर के आप पैसा कमा पाओगे। तो अगर आपके अंदर कोई टैलेंट है, अगर आप किसी भी डिपार्टमेंट में जाना चाहते हो, प्राइवेट इंडस्ट्री में या गवर्नमेंट इंडस्ट्री में, तो गवर्नमेंट इंडस्ट्री में तो चलो एक बार हो गया तो कहानी ख़त्म है, लेकिन प्राइवेट इंडस्ट्री की बात करें तो आपको उस लोकेशन पे पहुंचना पड़ेगा। जैसे आ, मैं अगर IT की बात करूं तो सब लोग प्रेफर करते हैं IT की जॉब के लिए बैंगलोर लोकेशन। बैंगलोर में चलो वहाँ पे पैसे हैं, बैंगलोर में चलो वहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हैं, तो बहुत सारे लोग हैं जो बैंगलोर लोकेशन पे जाते हैं और बहुत कुछ करते भी हैं। तो उसी तरह से देखो, आप भी बैंगलोर लोकेशन पे जा करके पैसे अर्न कर सकते हो, पैसे बना सकते हो, लेकिन आप किस फील्ड में एक्सपर्ट हो। देखो, बहुत सारे ऐसे जगह हैं कि लोग अब दिल्ली, नोएडा, मुंबई, बहुत सारी जगहों पे जाते हैं, बहुत सारी चीज़ें करते हैं, लेकिन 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 मैं उससे पहले आपको बता दूं, आपको ना अपना गोल डिसाइड करना पड़ेगा कि मुझे किस फील्ड में जाना है और उस फील्ड के लिए उस शहर में कितना स्कोप है वो जानना बहुत ज़रूरी है। और स्कोप जो है वो दो महीने चार महीने का मत निकालिए या साल भर का निकालिए, पाँच साल बाद कितना स्कोप होगा, दस साल बाद कितना स्कोप होगा, पंद्रह साल बाद क्या क्या मार्केट होगा, और जो टॉप का शहर है उस फील्ड में वो कितना आपको ग्रोथ देगा। तो वो कंपेरिजन एक आप कर करके तब जा करके लेके जाओगे तो शायद आपका करियर बेस्ट जाएगा, शायद आपका करियर आगे बढ़ेगा, शायद आपकी लाइफ में बहुत बदलाव होगा, शायद आपकी लाइफ में बहुत चेंजेस होगा। तो ये सारी चीज़ें मैं इसीलिए बता रहा हूँ कि इन सारी चीज़ों को जानिए आप। जब तक नहीं जानोगे, जब तक नहीं समझोगे, शायद आपका करियर आगे नहीं बढ़ पाएगा। और, और मैं बता दूँ ना, देखो बहुत सारे लोग सोचते हैं कि मैं अपने होम टाउन में ही रह लूँ, वहीं पे कुछ कर लूँ, वहीं पे कमा लूँ, खर्चे बहुत हैं। देखो, जितने खर्चे हैं मेट्रो सिटी में उतना अर्निंग पावर भी तो है।
अब अगर डबल खर्चे हैं तो डबल अर्निंग पावर है, एक लाइफ स्टैंडर्ड मेंटेन होता है जो सब लोग बोलते हैं, सब लोग करते हैं, लाइफ का एक जीने का तरीका होता है और बहुत सारे बदलाव होते हैं। जब पैसे आते हैं इंसान के पास तो बहुत सारे बदलाव उसमें होते हैं। तो ये मैं इसीलिए बता रहा हूँ कि इन सारी चीज़ों को आप जानिए, इन सारी चीज़ों पे काम करिए, तभी जा कर के आपका करियर आगे बढ़ पाएगा, अदरवाइज आपका करियर गाइस आगे नहीं बढ़ पाएगा। तो मेरा काम था आपको एक सही चीज़ सजेस्ट करना। और जो मेट्रो सिटीज़ हैं उनमें इसीलिए क्राउड है, मेट्रो सिटीज़ में लोग इसीलिए जाते हैं कि वहाँ पे पैसे ज़्यादा हैं। और धीरे धीरे अब हर सिटीज़ में स्कोप बढ़ रहा है, तो वो उस, उसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि आप वो भी देखिए कुछ सिटी में कितना स्कोप है, दस साल बाद कितना स्कोप होगा, दस साल बाद चीज़ें किस तरह काम करेंगे, दस साल बाद चीज़ें कैसे होंगी। तो ये सारी चीज़ें आपको जानना बहुत ज़रूरी है। जब तक आप जानोगे नहीं गाइस तब तक आपका करियर आगे नहीं बढ़ेगा। तो मेरा काम था आपको बताना और आपका काम है इसको एनालिसिस करके इस पर वर्क करना। video में इतना ही। जिनको करियर काउंसलिंग चाहिए आप लोग career Adda education dot com पे जाके मेरे से बात कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट video में। Thank you.